आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, आपको प्रश्न दिया गया है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। ए आपको दे रखा उस मिश्रण का pH जिसमें 400 ml 0.1 मोलर H2SO4 तथा 400 ml 0.1 मोलर NaOH है, लगभग 1.3 होगा। बी आपको दे रखा है, जल का आयनी गुणनफल ताप पर आश्रित है। सी आपका दे रखा के बराबर दस की घात माइनस पांच वाले एक एकक्षारकीय की अम्ल का pH पाँच है, इस अम्ल का वियोजन की मात्रा पचास प्रतिशत है। डी आपको दे रखा है ला-शातेलिए सिद्धांत सम आयन प्रभाव पर नहीं लागू होता, सही कथन है आपका। ए आपको दे रखा बी ओ सी है, बी आपको दे रखा ए ओ बी सी है, सी आपको दे रखा ए बी तथा डी है, डी आपको दे रखा है यहाँ पर ऑप्शन ए बी तथा सी है। तो सबसे पहले बात कीजिए आप ए ऑप्शन की बच्चों। तो यहाँ पर आपके पास क्या है, ये आपका अम्ल है, ये आपका द्विक्षारकीय है, कैसे, क्योंकि यहाँ पर दो एच प्लस देगा। तो यहां से आपके पास जो सूत्र लगेगा वो आपका क्या लगेगा, यहां से M one V one minus M two V two, ये आपका आएगा यहां से, बराबर एम थ्री वी थ्री आएगा आपका। बात समझ में आ रही है? तो यहां से एम वन आपको कितना दे रखा है, जीरो दशमलव एक गुणा आपका चार सौ आ जाएगा। एम टू आपको कितना दे रखा है यहाँ पर, गुणा में आपका दो आएगा, क्योंकि ये आपका द्विक्षारकीय है तो दो से गुणा करेंगे। एम टू का मान कितना आएगा यहाँ से जीरो दशमलव एक और वी टू का मान चार सौ आएगा, तो चार सौ गुणा जीरो दशमलव एक लिख दें हम। ये आपका किस में आ रहा है, एम एल में आ रहा है सब। बात समझ में आ रही है? और एम थ्री का आपको यहां से निकालना है, तो आपका कुल आयतन कितना हो जाएगा यहां से, चार सौ प्लस चार सौ बराबर आपका हो जाएगा आठ सौ हो जाएगा। तो एम थ्री का मान आपका कितना आएगा यहां से, ये आपका आएगा यहां से। तो यहां से एम थ्री बराबर आ जाएगा यहां से चालीस बटा आपका आठ सौ आ जाएगा। कितना आ जाएगा, चालीस बटा आठ सौ आ जाएगा। एक जीरो से एक जीरो कट जाएगी आपकी, तो आपका क्या रह जाएगा यहाँ नीचे, एक बटा बीस रह जाएगा आपका। एक बटा बीस है तो यहां पर आप सौ से ऊपर गुणा कीजिए, इसी तरह से सौ से नीचे गुणा करोगे आप, तो ये आपका क्या जाएगा, पांच गुणा दस की घात माइनस दो आ जाएगा। इससे आप pH का मान निकाल सकते हो, ये आपके H प्लस का मान आ गया आपका। तो pH का मान आपका कितना आ जाएगा बच्चों, यहाँ से ये आपके आ जाएगा यहाँ से माइनस लॉग H प्लस। तो प्यारे बच्चों आपको क्या मिलने वाला है यहाँ से, आपको माइनस लॉग पांच गुणा दस की घात माइनस दो मिलेगा, यही मिलेगा। तो ये आपका क्या बन जाएगा यहाँ से, दो माइनस लॉग पांच आपका आएगा, और लॉग पांच का मान आप जानते हो जीरो दशमलव सात होता है, दो माइनस जीरो दशमलव सात कितना होता है आपका, एक दशमलव तीन आएगा। तो pH का मान यहाँ से सत्य है, यानी ये कथन तो आपका सत्य है। अब बात करते हैं बी ऑप्शन की, जल का आयनी गुणनफल ताप पर निर्भर करता है। हाँ, जल का आयनी गुणनफल किस पर निर्भर करता है, ताप पर निर्भर करता है, ये भी आपका क्या है, सत्य है। अब यहां पर सी ऑप्शन आपको दे रखा है, के का मान दस की घात माइनस पांच दे रखा है, एक क्षार के अम्ल का pH पांच होगा और अम्ल का, अम्ल की वियोजन मात्रा आपको दे रखी है यहाँ पर पचास प्रतिशत दे रखी है। तो इसे सी को आप हल करोगे तो आपका क्या आएगा यहाँ से, आप अम्ल मान लीजिए आपके पास एक अम्ल है C H three C double O H है, तो आप इसे वियोजित करोगे तो किसमें टूटेगा ये, C H three C double O minus और एच प्लस में टूटेगा आपका। प्रारंभ में आपने सांद्रता इसकी सी मानी, तो बाद में आपकी क्या हो जाएगी, सी माइनस सी अल्फा, ये आपकी टी बराबर जीरो पर है। प्रारंभ में आप सांद्रता टी बराबर जीरो पर क्या मानोगे, सी, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो, तो ये आपकी कितनी हो जाएगी, टी बराबर टी पर आपकी सी माइनस सी अल्फा, वियोजन स्थिरांक है आपका पचास प्रतिशत है यहाँ से, तो ये सी अल्फा और ये आपका सी अल्फा आ जाएगा। तो यहाँ से के का मान आप लिखोगे तो क्या आ जाएगा आपका, सी अल्फा यानी सी स्क्वायर अल्फा स्क्वायर बटा सी कोष्टक में वन माइनस अल्फा लिख सकते हो आप। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही बच्चों? तो सी अल्फा स्क्वायर बराबर आपका क्या आ गया, वन माइनस अल्फा आ गया। अब अल्फा बराबर आपको दे रखा है यहाँ से पचास प्रतिशत, तो आपका पचास बटा सौ आपका कितना हो जाएगा, जीरो दशमलव पांच हो जाएगा। के का मान कितना दे रखा है प्रश्न में, दस की घात माइनस पांच दे रखा है आपको, ये दस की घात माइनस पांच लिख दिया। अब यहाँ पर सी का मान आपको निकालना है, तो अल्फा का मान जीरो दशमलव पांच गुणा जीरो दशमलव पांच आ जाएगा, यानी अल्फा अल्फा स्क्वायर है तो, तो वन माइनस जीरो दशमलव पांच यहाँ पर लिख दोगे आप, तो आपको क्या मिल जाना है बच्चों, सी गुणा जीरो दशमलव पांच गुणा जीरो दशमलव पांच बटा जीरो दशमलव पांच, जीरो दशमलव पांच से जीरो दशमलव पांच कट जाएगा और सी बराबर आपका कितना आ जाएगा, दस की घात माइनस पांच बटा जीरो दशमलव पांच आ जाएगा। अब आप जानते हो H प्लस बराबर आपका क्या है, यहाँ पर H प्लस बराबर आपका सी अल्फा है, सी अल्फा है, तो C का मान आप रख दीजिए दस की घात माइनस पांच बटा जीरो दशमलव पांच, अल्फा का मान जीरो दशमलव पांच है, तो H प्लस की सांद्रता कितनी आ गई आपकी, दस की घात माइनस पांच आ गई। तो आपके पास pH का मान कितना आ जाएगा बच्चों, माइनस लॉग H प्लस आ जाएगा आपका। ये कितना होता है आपका? माइनस लोग दस की घात माइनस पाँच होता है। ये आपका कितना मिल जाएगा ये आपको? ये pH बराबर आपको यहाँ से पाँच मिल जाएगा। क्या आपको प्रश्न में यही दे रखा है क्या? pH आपको दस की घात यानी पाँच से पाँच आ रहा है, ये ये भी आपका क्या हो गया? यहाँ से सत्य हो गया। अब बात कर रहे हैं ला-शातेलिए सिद्धांत सम आयन प्रभाव पर लागू नहीं, पर नहीं लागू होता। ला-शातेलिए सिद्धांत सम आयन प्रभाव पर लागू होता है। जैसे आपके पास NaCl है, इसे आप तोड़ते हो Na प्लस और Cl माइनस में। इसी तरह से आप HCl लेते हो तो ये आपका टूटेगा H प्लस और Cl माइनस में टूटेगा। तो यहाँ से आप देखते हो सम आयन आपके यहाँ पर आ गए। सम आयन के आधार पर आप देख सकते हो आपका क्या होगा, यहाँ पर क्लोरीन के आयनों की संख्या बढ़ गई, यानी आप जैसे दाब लगाओगे तो अभी क्रिया कहाँ जाएगी, पश्चिम दिशा में जाएगी। तो यहाँ से ये आपका नियम लागू होता है समायन प्रभाव का, तो ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ से असत्य हो जाएगा। इस तरह से आप अन्य उदाहरण भी ले सकते हो। तो आपका कौन कौन सा सत्य हुआ, ए सत्य हुआ, बी सत्य हुआ, सी सत्य हुआ। तो आपका जो आंसर आएगा बच्चों वो आपका क्या आएगा, यहाँ से डी ऑप्शन आपका सत्य आंसर होगा, यानी सही आंसर होगा। तो आपका जो आंसर होगा वो कौन सा होगा, डी ऑप्शन आपका सही आंसर होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।